Hello my dear kids and parents, welcome to my channel my patshala by Neetu Nigam. आज हम जानेंगे class 3rd computer subject से Introduction to window basic, जिसमें आप सीखेंगे स्टार्टिंग विंडो, विंडो को स्टार्ट करना, शट डाउन करना, desktop parts, wallpaper, icon, cursor, task bar and gadgets. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले when we press power button on computer, it start the operating system. This process of starting a computer is called booting. जैसे ही हम कंप्यूटर्स के पावर बटन को क्लिक करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट हो जाता है और इस प्रक्रिया को हम बूटिंग कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? बूटिंग कहते हैं। अब हम जानेंगे computer desktop. As computer boots, we see the first screen which is will display on the computer is called desktop. जैसे ही पावर बटन क्लिक करने के बाद ऑपरेटिंग सिस्टम बूटिंग होता है, उसके बाद जो फर्स्ट स्क्रीन ओपन होती है उसे हम डेस्कटॉप कहते हैं। This is desktop. Next हम जानेंगे, जैसे ही आप माउस रखते हैं उस पर बटन्स के नाम लिखे हुए आ जाते हैं। This is start button. Start button just like road map होता है कंप्यूटर्स का। इसमें विभिन्न प्रकार के एप्लीकेशंस होते हैं और शट डाउन ऑप्शंस होते हैं। This is shut down. Shut down click करके हम कंप्यूटर को प्रॉपरली बंद कर सकते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे बच्चों search box. This is search box. ये जो क्लिक कर रहा है इसको हम कर्सर कहते हैं। ब्लिंक जो कर रहा है ब्लैक कलर की लाइन जैसी पट्टी, उसे हम कर्सर कहते हैं। And this is box is search box. यहाँ पर हम अपने कंप्यूटर्स में मौजूद किसी भी फाइल, फोल्डर या सॉफ्टवेयर को डालकर फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे टास्क बार। ये पतली सी जो पट्टी दिख रही है आपको ब्लू कलर की, ये हमारा टास्क बार कहलाता है। टास्क बार में हम कौन से ऑप्शन हमारे ओपन हैं और कौन से क्लोज हैं यहाँ पर हम देख सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे टास्क बार में हमें करंट डेट एंड टाइम भी शो होता है, जिसे कि हम गैजेट भी कहते हैं। इस डेट एंड टाइम को क्लिक करके this is a gadget, desktop gadget भी इसे कहा जाता है। इसे हम अपने अनुसार करंट टाइम या डेट चेंज करके अपने सिस्टम में शो करवा सकते हैं।
अब हम जानेंगे डेस्कटॉप आइकॉन्स। ये छोटे छोटे जो पिक्चर्स इमेज हैं इसे हम डेस्कटॉप आइकॉन कहते हैं। सब मोस्ट कॉमन डेस्कटॉप जो आपके होते हैं, network, recycle bin, control panel, ये सारे हमारे कॉमन डेस्कटॉप आइकॉन होते हैं। इसके अलावा ये सारे जितने भी आपको दिख रहे हैं इसको भी हम आइकॉन्स ही कहेंगे। एंड डेस्कटॉप, ये जो हमारा डेस्कटॉप है इसके पीछे के जो ये दिख रहे हैं इसको हम वॉलपेपर भी कहते हैं, जिसको हम अपनी इच्छा अनुसार चेंज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके अवश्य बताएं। साथ ही हमारा नेक्स्ट वीडियो वॉलपेपर मैं आपको बताऊंगी बच्चों की वॉलपेपर आप कैसे चेंज करेंगे, इसे आप देखना ना भूलें। तो thank you.